So guys welcome back to another video and आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं gaming cabinet के बारे में तो guys अगर आप अपना gaming PC बिल्ड करने वाले हैं and आप cabinet को लेकर confused हैं एक particular budget में कौन सा cabinet आपको best value for money and best price to performance ratio offer करता है and guys साथ ही कि इस cabinet में आपको अच्छा airflow, RGB strips, RGB fans and PSU shroud मिलते हैं and guys जो पैसा आपने उड़ाया हैं अपने gaming PC को बिल्ड करने के लिए and जो महंगे महंगी components आपने लगाए हैं अपने PC में उन्हें शो करने के लिए कौन सा वो cabinet है जो कि आपको एक good quality का tempered glass offer करता है so guys इन सभी चीज़ों को clear करने वाला हूँ इस वीडियो में and आपके budget में कौन सा cabinet आपको best price to performance ratio offer करता है and आपके budget में कौन सा cabinet आपके लिए best है ये सभी चीज़ें आपको बताऊंगा इस वीडियो में well तो guys अगर आप भी इंटरस्टेड है gaming cabinets के बारे में जानने के लिए तो वीडियो का end तक जरूर देखना this is Tony and you are watching gadget beat youtube channel let's start the video without any further delay subscribe करें gadget beat youtube channel को and press करें इस bell icon for games and gaming pcs की latest videos सबसे पहले देखने के लिए so guys मेरे चैनल पर बात होती है ऐसे ही games and gaming pcs से related content के बारे में करूंगा मिल आईगी आपको इसकी इंस्टे नोटिफिकेशन सो guys से cabinet purchase करने से पहले आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है सबसे पहले आपको cabinet में देखना है कि cabinet आपको कैसा airflow कर रहा है cabinet में IO ports आपको कितने मिलते हैं cabinet के IO ports में आपको USB 3.0 मिलते हैं या फिर USB 2.0 मिलते हैं and guys इस cabinet में आपको कितने drive base मिलते हैं अपनी storage को mount करने के लिए आपको इन सभी चीजों का ध्यान रखना है cabinet को purchase करने से पहले and guys इसके बाद आपको RGB strips, RGB fans, PSU shroud and tempered glass पर focus करना है so guys इन सभी चीजों पर focus करते हुए जो first cabinet मैंने चूज किया इस वीडियो में वो है chipronics की तरफ से आने वाला 410B cabinet अब इस cabinet में आपको side में tempered glass मिलता है front में dual RGB strips मिल जाती है and अगर मैं बात करूँ I.O ports के बारे में तो इस cabinet में आपको 1 USB 3.0, 2 USB 2.0 and इस cabinet में आपको audio and microphone का port देखने के लिए मिल जाता है and guys अगर मैं बात करूँ storage mount करने की तो इस cabinet में आप 2 3.5 mm की HDD and एक 2.5 mm की SSD mount कर सकते है and guys इस cabinet में आपको 120 mm का non RGB fan मिलता है जो कि इस cabinet के back में mount किया हुआ है so guys ये तो थे इस cabinet के कुछ pros अगर मैं बात करूँ इस cabinet के cones के बारे में तो इस cabinet में आपको 1 ही 2.5 mm की SSD mount करने का option मिलता है कम से कम 2.5 mm की SSD mount करने का space तो देना ही चाहिए and guys इस cabinet में आपको PSU shroud भी नहीं मिलता है and guys PSU shroud ना होने की वज़े से इस cabinet में cable management करना काफी जादर tough हो जाता है तो अगर आप इस cabinet को purchase करना चाहते हैं तो आप Amazon से 2,000 रुपीज का purchase कर सकते हैं वीडियो की description में आपको link मिल जाएगी आप वहाँ से जा कि इस cabinet को purchase कर सकते हैं इस लिस्ट में जो 2nd cabinet चूज किया है वो है anti sports की तरफ से आने वाला i200 TG इस cabinet में आपको front में RGB strips मिल जाती है जो की X की form में mount की हुई है and guys cabinet में आपको side में tempered glass मिलता है and इस cabinet में आपको एक rare mounted 120 mm का RGB fan मिलता है जिसके effect आप control नहीं कर सकते है and guys इस cabinet में आपको PSU shroud भी मिल जाता है तो अगर आप cable management करना चाहते हैं अपने PC में तो PSU shroud की वज़े से आपको काफी अची advantage मिल जाती है अब guys बात करते हैं I.O ports के बारे में तो इस cabinet में आपको 1 USB 3.0, 2 USB 2.0, audio and microphone port and guys इस cabinet में आपको power button के साथ एक dedicated button मिल जाता है जिससे आप अपने cabinet के RGB effect को control कर सकते है and guys इसी के साथ इस cabinet में आपको microSD card reader का port भी मिल जाता है so guys इस cabinet में आप 2 3.5 mm की HDD and 2 2.5 mm की SSD माउंट कर सकते है and guys अगर मैं बात करूँ fan support and radiator के बारे में तो इस cabinet के front side में आप 3 120 mm के fan and 2 140 mm के fan माउंट कर सकते है and guys इस cabinet के front में आप 360 mm का radiator भी माउंट कर सकते है and guys इस cabinet के top में आपको magnetic dust filter देखने के लिए मिल जाता है जहांपर आप 2 120 mm के fan and 2 140 mm के fan माउंट कर सकते है और इसके साथ टोप साइड में आप 240 mm का radiator भी mount कर सकते हैं और इस अगर आप इस cabinet की detailed unboxing and review देखना चाहते हैं तो मैं उस topic के उपर और एक video बना कर upload कर चुका हूँ आपको आई बेटन में लिंक मिल जाएगा आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं अगर आप इस cabinet को purchase करना चाहते हैं तो आप amazon से purchase कर सकते हैं आपको description में link मिल जाएगा आप वहाँ से जाकर इस cabinet को purchase कर सकते हैं अगर मैं बात करूं इस cabinet के price के बारे में तो इस cabinet का price अभी आपको काफी जादा देखने के लिए मिल रहा है lockdown की वजए से जैसी lockdown खतम होता है तो price update हो जाएंगे ये cabinet generally sale होता है 2600 रुपीज का and deal में ये cabinet 2500 रुपीज तक का sale होता है तो अगर आप इस cabinet को purchase करना चाहते हैं तो lockdown तक का wait कर लो जैसी lockdown खतम होता है वैसे इस cabinet का price दोबारा से normal हो जाएगा उसके बाद आप इस cabinet को purchase कर लेना जो इस लिस्ट में जो 3rd cabinet choose किया है वह एंटेक की तरफ से आने वाला NX310 अब इस cabinet में आपको front में RGB strips के साथ 120 mm RGB fan भी मिल जाता है और इस cabinet के front में आपको mesh भी देखने के लिए मिल जाती है आप अपने components को show off कर सकते हैं अब अगर मैं बात करूँ आयो ports के बारे में तो इस cabinet में आपको 1 USB 3.0, 2 USB 2.0, audio and microphone का port, एक power button and RGB controller button देखने के लिए मिल जाता है RGB controller button से आप अपने cabinet के RGB effects को control कर सकते हैं एगर मैं बात करूँ इस cabinet में fan support के बारे में तो इस cabinet में अच्छा fan support दे लिए मिल जाता है अन्त見て Б performances मॉंट कर सकते है और इस cabinet के front में nylon, लिए,ан्म मांट कर सकते हैं एगर मैं बात करूँ रिदी इनच से अपने में यहारा, copper offerze उग मांट कर सकते हैं अभी fan support खतम नहीं हुआ है अभी गिनते जाओ इस cabinet में आप कितने fan लगा सकते हो इस cabinet में आप 220 mm के fan लगा सकते हैं PSU shroud के उपर एक 120 mm का fan लगा सकते हैं इस cabinet के back side में तो अभी इस cabinet में आपको काफी अच्छा fan support मिल जाता है अगर आप इस cabinet को purchase करना चाहते हैं तो आप Amazon से purchase कर सकते हैं description में आपको link मिल जाएगी आप वहाँ से जाकर इस cabinet को purchase कर सकते हैं अगर मैं बात करूँ इस cabinet की price के बारे में तो ये cabinet sale होता है 3000 rupees से 3300 rupees का तो आपको इस cabinet का price भी काफी अच्छा मिल जाता है जो फॉर्थ cabinet चूज किया इस लिस्ट में वो है anti sports की तरफ से आने वाला 511 MT इस cabinet के front में आपको 3 120 mm के RGB fans मिल जाते हैं एक 120 mm का RGB fan बैक साइड में मिल जाता है इस cabinet में आपको side में tempered glass PSU shroud मिलता है इसी के साथ इस cabinet के front में आपको mess design मिल जाता है तो इस front में mess design होने की वज़े से इस cabinet में good airflow maintain रहने वाला है इस cabinet में आपको vertical GPU mount करने का भी option मिल जाता है तो अगर आपने काफी जादा पैसे spend की है graphics card को purchase करने के लिए और आप उसे vertical GPU mount करने के लिए cabinet purchase करना चाहते थे तो इस cabinet में आपको vertically graphics card को mount करने का option भी मिल जाता है तो अब अगर मैं बात करूँ इस cabinet के IO ports के बारे में इस cabinet में आपको 1 USB 3.0 और 2 USB 2.0 के ports मिल जाते हैं इसी के साथ audio and microphone के ports मिल जाते हैं इस cabinet में आपको reset button, power button and RGB effect को control करने के लिए dedicated button भी मिल जाता है अगर मैं बात करूँ storage mount करने के space के बारे में तो इस cabinet में आप 2 3.5 mm की HDD and 4 2.5 mm की SSD mount कर सकते हैं अगर मैं बात करूँ इस cabinet के fan support and radiator के बारे में तो इस cabinet के front side में आप 3 120 mm के fan mount कर सकते हैं और 2 140 mm के fan mount कर सकते हैं अगर मैं बात करूँ इस cabinet के top side के बारे में तो इस cabinet के top में आपको magnetic dust filter देखने के लिए मिल जाता है और वहाँ पर आप 240 mm के fan mount कर सकते हैं और 220 mm के fan mount कर सकते हैं और इस cabinet के top में आप 240 mm का radiator भी mount कर सकते हैं अगर मैं बात करूँ इस cabinet के price के बारे में तो आप देख सकते हैं यह cabinet currently out of store के lockdown की वज़े से यह cabinet generally sale होता है 3500 रुपीज का तो आप इस cabinet को amazon से 3500 रुपीज का purchase कर सकते हैं अगर आप इस cabinet को purchase करना चाहते हैं तो आपको description में link मिल जाएगी आप वहाँ से जाकर इस cabinet को purchase कर सकते हैं इस लिस्ट में जो 5th cabinet है वो हैंट टेख की तरफ से आने वाला DA500 इस cabinet को launch वह काफी जाधा time हो चुका है यह cabinet आपको काफी अच्छी performance ओफर करता है इस cabinet में आपको price to performance ratio काफी अच्छा मिल जाता है इस cabinet के front में आपको 3 ARGB fans मिल जाते हैं अब guys ARGB fans क्या होते हैं ARGB fans होते हैं addressable RGB fans मतलब आप इन fan के effects को control कर सकते हैं अपने motherboard के साथ भी sync कर सकते हैं अब guys इस cabinet के side में आपको 4 mm का थिक tempered glass देखने के लिए मिल जाता है इसके साथ इस cabinet में आपको PSU shroud इस cabinet के front में आपको acrylic sheet मिल जाती है acrylic sheets और RGB fan के combination की इस cabinet में looks आपको काफी amazing मिलने वाले हैं अब guys अगर मैं बात करूँ इस cabinet के IO section के बारे में तो इस cabinet में आपको 2 USB 3.0 के ports audio and microphone का port power button and RGB controller button देखने के लिए मिल जाता है RGB controller button से आप इस cabinet के RGB effects को control कर सकते हैं अब अगर मैं बात करूँ इस cabinet के storage space के बारे में तो इस cabinet में आप 2 3.5 mm की HDD and 2 2.5 mm की SSD माउंट कर सकते हैं अगर मैं बात करूँ इस cabinet के fan support and radiator के बारे में तो इस cabinet के front में आप 3 120 mm के fan and 240 mm के fan माउंट कर सकते हैं एक 360 mm का radiator माउंट कर सकते हैं इस cabinet के top side में आपको magnetic dust filter मिल जाता है और इस cabinet के top side में आप 220 mm के fans and 240 mm के fans mount कर सकते हैं और इस cabinet के top side में आप 240 mm का radiator भी mount कर सकते हैं वीडियो के description में आप लिंक मिल जाएगी आप वहां से जाकर इस cabinet को purchase कर सकते हैं and guys मैं suggest करूँगा कि आप lockdown खुलने तक का wait करें क्योंकि lockdown खुलने के बाद price वापस से normal हो जाएंगे and आप इस cabinet को 3700 rupees में ही purchase कर पाएंगे so guys जिन लोगों ने वीडियो यहां तक देख लिया है उन लोगों के लिए इस वीडियो में एक surprise है वैस्तो guys मैं इस वीडियो में सिर्फ 5 cabinets के बारे में ही बताने वाला था तो total इस वीडियो में मैं आपको 7 cabinets बता दूँगा and आप इन 7 cabinets में किसी भी cabinet को purchase कर सकते हैं सब इस cabinet आपके लिए best रहने वाले हैं इस cabinet में आपको फ्रंट में RGB strips मिल जाती है and 3 120 mm के ARGB fans मिल जाते है and एक 120 mm का ARGB fan इस cabinet के back side में मिल जाता है and guys इस cabinet में आपको side tempered glass के साथ front में भी tempered glass मिल जाता है तो इस cabinet के looks आपको काफी awesome मिलने वाले हैं and guys इस cabinet के front में जो tempered glass लगा हुआ है वो some kind of honeycomb design से inspired है जिसकी वज़े से इस cabinet के looks आपको काफी अच्छे मिलते हैं and guys इस cabinet में आपको PSU shroud भी मिल जाता है तो अगर आप cable management करना चाहते हैं तो PSU shroud की वज़े से आपको एक advantage मिल जाती ही cable management करने के लिए so guys अब बात करते हैं इस cabinet के IO section के बारे में इस cabinet में आपको 1 USB 3.0 and 2 USB 2.0 के ports मिल जाते हैं audio and microphone का port मिल जाता है power and reset button मिल जाते है and RGB controller button भी मिल जाता है अब इस cabinet में आप 2 3.5 mm की HDD माउंट कर सकते हैं and 2 2.5 mm की SSD माउंट कर सकते हैं and guys इस cabinet में आपको motherboard के side में 2 2.5 mm की SSD माउंट करने के लिए अप्शन मिल जाता है and guys अगर मैं बात करूँ fan support and radiator के बारे में तो इस cabinet के front में आप 320 mm के fan लगा सकते हैं and 240 mm के fan लगा सकते हैं and 360 mm की radiator माउंट कर सकते हैं and अगर मैं बात करूँ इस cabinet के top side में तो इस cabinet के top side में आप 220 mm के fan mount कर सकते हैं, and 240 mm के fan mount कर सकते हैं, and 240 mm का radiator भी mount कर सकते हैं, तो इस cabinet में आपको cable management करने के लिए के एडवानटेज में बिलती है, इस cabinet के side panel में आपको cable management करने के लिए एक अलग से section दिया हुआ है, in section में भी आपको removable shroud देखने के लिए जिसका यूज़ करके आप अपने केबल को हाइड कर सकते हैं, एक क्लीन लूक अचीव कर सकते हैं, अगर आप इस कैबिनेट को पर्चेस करना चाहते हैं, तो आप Amazon से पर्चेस कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहां से जाकर इस कैबिनेट की प्राइस के बारे में तो ये क्यमिन आपको आरौण 4,600 रॉपीज का मिल जाएगा, अगर आपको इस कैबिनेट का प्राइस 4,600 से जाधा देखने के लिए मिलता है, तो आप वेट कर सकते हैं, जैसे इस कैबिनेट के प्राइस नर्मल होते हैं, तो आप सेड़नी इस अब जो 7th cabinet मैंने चूज किया है वह है Corsair की तरफ से आने वाला स्पेक डेल्टा अब इस cabinet में आपको 3 120 mm के ARGB फैन मिल जाते हैं फ्रंट में एक 120 mm का ARGB फैन मिल जाता है बैक साइड में इस cabinet में आपको इस cabinet के आयो सेक्शन के बारे में तो इस cabinet में आपको 2 USB 3.0 के पोट्स पावर बटन रिस्टार्ट बटन ओडियो एंड माइक्रोफोन का पोट्स मिल जाता है इस cabinet में आप 2 3.5 mm की HDD और 2 2.5 mm की SSD माउंट कर सकते हैं अगर मैं बात करूँ इस cabinet के फैन सपोर्ट और रेडियेटर के बारे में तो इस cabinet के फ्रंट में आप 3 120 mm के फैन माउंट कर सकते हैं एड एक 360 mm का radiator भीласт और फ्वेयर ऐंट कर सकते हैं अगर मैं बात करूं इस क्वानियट के बारे में यसां के क्वानियट के बारे में तो इस कैबिनियट के TOP में आपको काफी जादा money invest करता है, cabinet का design कैसा होना चाहिए, good air flow maintain रहना चाहिए, decent space for cable management, IO ports and dust filters की quality कैसी होगी, ये सभी चीज़े Corsair के expert design करते हैं, so guys, अगर आप इस cabinet को purchase करना चाहते हैं, तो इस cabinet में आपको price to performance ratio काफी अच्छा मिलने वाला है, and ये product एक value for money product है, तो आप इस cabinet को purchase करने के बाद 1% भी regret fill नहीं करने वाले हैं, so guys, इस वीडियो में जितने भी cabinet मैंने आपको बताए हैं, वो सभी cabinet support करते हैं, ATX, Micro ATX and Mini ITX form factor वाले motherboards को, तो अगर आप इन cabinets को purchase करना चाहते हैं, तो आपको वीडियो को description में लिंक मिल जाएगी, आप वहां से इन सभी cabinets को purchase कर सकते ह इन में से किसी भी cabinet को purchase कर सकते हैं, so guys, यही ता आज की इस वीडियो में, I hope you enjoyed the video, and guys, अगर आपका कोई भी question है, इन में से किसी भी cabinet को आप मुझे comment कर सकते हैं, मैं आपके सभी comments पढ़ता हूं, and reply भी करता हूं, and guys, अगर यह वीडियो आपको helpful लगी हो, तो आप वीडियो को like जरूर करना, so guys, मेरे चैनल पर बात होती है, ऐसे ही games and gaming pieces related content के बारे में, तो अगर आपका भी interest है, games and gaming pieces में, तो चैनल को subscribe करें, and स साथ ही press करो इस bell icon को, ताकि मैं future में जो भी new videos upload करूँगा, मिल जाएगे आपको इसकी instant notification, so guys, this is Tony, and you are watching Gadgetbeat YouTube channel, and at the end, thank you for watching guys,